के बीसी में जितने वाले लोगों को पैसे कौन देता है? क्यों ये बंदा चार लाग के सोने के ब्लेड से लोगों की दारी साफ करता है? एक ऐसा पक्षी चुकि अपने ही जंगल में आग लगा देता है लेकिन क्यों और ट्रेन अपने ट्रैक रात में कैसे चेंज करते हैं जानने के लिए बने रिनवड केंड तक आपको आईफोन की ये बात पता नहीं होगी कि अगर आप ऐपवोन से किसी दुसरे आईफोन यूजर को फ्यू फ्यू टेक्स कि इससे उसकी किस्मत बदल जाएगी और माला माल हो जाएगा हसी की बात तो यह है कि उसके कार ही बस पांच लाकी है कुछ दिन पहले फेस्बुक इंस्टा और वाट्साप कम्प्लेटली शटडाउन हो गया था कम से कम साथ घंटों के लिए इतनी देर बंद हैने की वज़ए से मार्क जकबक को करी 52,000 करोड का नुकसान हुआ था इसलिए उन्होंने सबसे माफी भी मांगी थी क्योंकि कई लोगों को इससे बहुत प्रॉबलम हुई थी अंदाजे के लिए नॉर्मल दिनों में Flipkart 100 iPhone बेचता है लेकिन इन Big Billion Days में Flipkart हर मिनेट 70 iPhones बेचता है यानि कि एक दिन में 2 लाक यूनिट से ज्यादा के iPhones आपने LPG गैस की स्मेल सूंगी होगी ज्यादा तर लोग मानते हैं कि ये गैस की ही स्मेल है लेकिन ये बात सच नहीं है क्यूंकि LPG जो गैस होती है वो स्मेल लेस होती है यानि कि उसकी कोई भी स्मेल नहीं होती जैंड फैक्टरी में गैस बनाया जाता है तब उसमें जान बुच के एक केमिकल डाला जाता है स्मेल के लिए ताकि लीक होने पर तुरंद पता लग जाए दुनिया के हरी कोने में चर्च होते ही है लेकिन दुनिया में सबसे ज्यादा चर्च पोलैंड में मौझूद है यहां हर पच्चास कदम पे एक चर्च है यह फोटो देखो यह मैप है पोलैंड का जिसमें चर्च का फिल्टर लगाया गया है अगर ऐसे में यहां के लोग सबसे नस्दीक वाला चर्च सर्च करेंगे तो गूगल पागल हो जाएगा नमर फोटीन रोड पे बहुत नॉइस पलिशन होता है और इस प्रॉब्लम को ठीट करने के लिए नितिन गड़करी जी ने जुकि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है उन्होंने एक कानून निकालने का सोचा है जिसके चलते हैं सब लोग अपने गाड़ी का होन किसी भी म्यूजिक इंस्टूमेंट के साउंड से रिप्लेस कर देंगे जैसे की गिटार, प्यानो, ऐसे टाइप का ताकि नॉइस प्लूशन कम हो इसका सोंड बहुत ज़्यदा लाउड नहीं होगा मॉममई में अगर ये सिस्टम आता तो ट्राफिक में एक दो सोंग आराम से बन जाएंगे समध थर्टीन और उसमें कई अलग अलग तरीके से आग लगानी की कोशिश करता है और एक बार आग लगनी के बाद ये पक्षी उस लकडी को जंगल में जाके छोड़ देता है, जिससे जंगल में आग लग जाती है, और फिर ये जंगल के बाहर उड़ते हैं, जैसे ही कोई शिकार बाहर आता है तो ही उसे दबोज लेता है साल 2018 में एक आदमी ने अपने घर पर तोता पाला था लेकिन फिर तोते की वज़े से उसे अपने घर से अलकसा स्पीकल को हटाना पड़ा क्योंकि पैरेट आने के 5 महिने बाद उसके घर पर रोज कुछ न कुछ अजीब चीज़ें डिलिवर हो जाती थी जो उसने कभी और भी नहीं किया होता था और उसमें खास कर खाने की चीज़ें होती थी फिर एक बाल जब वो अपना CCTV कैमरा चेक कर रहा था तब उसने देखा कि उसका जो तोता था उसका पिंजरा एलेक्सा स्पीकर के बहुत पास था और सारा जो सामान था वो पैरट ही गलती से रैंडमली ओरर कर देता था नमर 11 आपको जो ये लेंस दिख रहा है ये कोई आम लेंस नहीं है इसमें 3.2 बिलियन पिक्सल्स है जो सबसे बड़ा सिंगल पिक्चर लेता है ये जो इमेज है उसे देखने के लिए 400 Ultra HD 8K TV चाहिए होता है बस एक बार देखने के लिए जिसके बाद वो TV भी सपोर्ट छोड़ देता है और इसकी एक इमेज कई हजारों TV में होती है आम जिंदिगी में लोग नॉर्मल ब्लेड से पाल कारते है लेकिमें टॉस जिंदिगी में नहीं पूने में एक सैलोन ओना है जो आट तोला सोने से बना गोल्ड का रिजर इस्तिमाल करते है बाल काटने के लिए ताकि ज्यादा लोग इनके सैलोन की तरफ अट्रैक्ट हो और बस ब्लेडी नहीं ये सोने के सिजर्स भी यूज करते हैं बाल काटने के लिए दरसल इनका बिजनस कूविड की वज़े से बहुत ज्यादा डाउन हो गया था तब ही उन्होंने अट्रैक्शन के लिए ये सोने का ब्लेड बना दिया ताकि लोग इनके दुकान की तरफ अट्रैक्ट हो नमा नाइन एक सवे के हिसाब से जो लोग सेप्टेंबर से नवंबर की बीच पैदा हुए होते हैं और उनमें से बस एक पसंड लोग ही मार्च में पैदा हुए थे उस्ट्या की एक कंपनी ने स्मार्ट शूस बनाए है ये शूस सेंसर पर चलते हैं यानि कि ये अंधे लोगों के लिए बनाए गये हैं जो लोग देख नहीं सकते वो लोग इन सेंसर की मदद से अपने रास्तों को नैविगेट कर सकते हैं ये शूस अभी भी पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं हुए हैं ये इसमें येफोंस भी एड़ करना चाहते हैं जो कि अंधे लोग पहन सकते हैं और अपने रास्ते को और भी अच्छे से नाविगेट कर सकते हैं अब जरा एक बार इस इमेज को देखो इस इमेज में ऐसा लगता है जैसे कि पीछे वाला आइलेंड हवा में उड़ रहा हो पर एक्चुली में ये रात में ही ऐसा दिखता है अंदेरा होनी की वज़े से मलेशिया के इस आइलेंड पर आप्टिकल इल्यूजन बन जाता है जो हमें ऐसा दिखाता है जैसे कि ये हवे में हो देखो इस खूपसूरत सिंग को ये है एक आम सिंग और काम भी किसे आम सिंग के तरह अक करता है लेकिन बेसिक आर्टिस्टिक टच की वज़े से इसका पूरा लुग बहुत कमाल का दिखता है आप एक बार इस इमेज को देखो इससे देखने से लगता है कि इस फोटो को एडिट करके ब्लैक और वाइट किया गया होगा पर असल में ये पूरा कलर फोटो है ये आइसलैंडेश की फोटो है पर ये किसी और प्लैनेट का ही लगता है आपने कई बार सुना होगा कि खड़े-खड़े पानी पीने से घुतनों में दल्द होता है पर क्या ये सच है तो हाँ खड़े-खड़े पानी पीने से हमारे शरीर का केमिकल बैलेंस विगर जाता है जिसकी वज़ा से घुतनों में दल्द होता है अगर आपने ट्रेन में सफल किया है तो देखाओगा कि कई बार ट्रेन पट्री चेंज करती है जहां ट्रेन के पट्री चेंज होती है वहां पर एक मेकैनिकल सिस्टम लगाया होता है जोकि ट्रेन के पट्री को आटोमाटिकल स्विच कर देता है जब एक स्टेशन से निकलती है तो उस स्टेशन से अगले स्टेशन को मेसेज जाता है और दोनों स्टेशन के बीच में एक सिगनल लगा होता है और जब train सिगनल क्रॉस करते है तो फिर मेसेज अगले स्टेशन वालों के पास जाता है कि train आ रही है फिर वो मशीन के स्विच को चेंज कर देते हैं ताकि train पटवी चेंज कर पाए Number 1 केबीसी में जीतने वाले लोगों को पैसे कौन देता है केबीसी में हर रोज लोग लाखों रुपए जीतते हैं तो आखिर पैसे कौन देता है और क्या आपको पता है उनको एक करोड में से एक करोड मिलते ही नहीं तरहसल KBC में जीतने वाले लोगों को पैसे, सोनी टीवी पर आने वाले एड्स और स्पॉंसर्शिप से जो कमाई होती है उसमें से दिये जाते हैं लेकिन गवर्नमेंट के डूल के हिसाब से जो भी आदमी एक करोड से ज्यादा रुपाय लोटी में जीता है या फिर किसी टाइप के शो में जीता है तो उसे उसका 30% गवर्नमेंट को देना पड़ता है और बस इतना ही नहीं फिर 30% में से 4% वो गवर्नमेंट को देना ताकि उनको भी पता चले कि आप कितने अमेजिंग वीडियोज देखते हो और ऐसा ही वीडियोज आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने